Welcome back friend, दोस्तों नमस्कार। इस वीडियो में स्पेशल बात होने वाले मेरे भाई 9534। आप सभी को पता है स्कैम हुआ था, इसमें बहुत बड़ी धांधली हुई थी और बाकायदा सिलेक्शन भी दे दिया गया मेरे भाई। लेकिन अब यहाँ पे इसका मुद्दा एकदम उठ चुका है और बाकायदा उठ चुका है और लास्ट तक मेरे भाई एक खबर पहुंचेगी कहाँ तक, माननीय मुख्यमंत्री तक। अब माननीय मुख्यमंत्री तक मेरे भाई ये खबर आराम से पहुंचेगी। अब इस बार बहुत बड़ा एक्शन होगा, ठीक है। तो सभी लोग मेरे भाई ज़्यादा से ज़्यादा वीडियो को शेयर कर देना सभी ग्रुप में, ठीक है। अब सभी लोग एक्टिव हो जाएं, जितने सारे टीचर हैं मेरे भाई, इसको जांच करानी है, क्योंकि राजस्थान में आप सभी को पता है मेरे भाई, सोचो दो हज़ार इक्कीस भर्ती में अब जाके चालीस चालीस लोग पकड़ा रहे हैं मेरे भाई, टॉपर लोग, ठीक है। धांधलीबाज लोग पकड़ा गए हैं अच्छे से, बाकायदा जेल भी हो गया है मेरे भाई। अब मेरे भाई पकड़ा रहे हैं, सोचो UPSI में उससे भी ज़्यादा खतरनाक तरीके से इसमें धांधली हुई है, ठीक है। पकड़े भी गए बहुत लोग, लेकिन पता नहीं कि भर्ती कंप्लीट करा दी गई। लेकिन अब यहाँ पे देखो मेरे भाई ट्विटर पे, एक्स पे यहाँ पे देखो ट्वीट किया गया सारी चीज़ें, यहाँ पे देख सकते हैं हैशटैग UPSI नीट CBI. यहाँ पे देखो जांच की मांग हो रही है, इन्वेस्टिगेशन, ठीक भैया। UPSI स्कैम दो हज़ार इक्कीस, UPSI स्कैम नौ हज़ार पाँच सौ चौंतीस। अब यहाँ पे देखो मेरे भाई विवेक सर ट्वीट किए हैं, यहाँ पे देखो सब लोग जितने भी टीचर होंगे मेरे भाई, जितने भी टीचर होंगे अब इस पे आवाज़ उठाएं और ये जांच होनी चाहिए मेरे भाई नौ हज़ार पाँच सौ चौंतीस, ठीक भैया। इस पे आवाज़ उठाओ सभी लोग, माननीय मुख्यमंत्री तक आवाज़ पहुँचनी चाहिए, पक्का है। अगर पहुँच गई सारी चीज़ें, अगर CBI जांच हुई रखना, कम से कम चालीस पचास परसेंट लोग पकड़ाएंगे, चालीस से पचास परसेंट, क्योंकि इसमें जो गए हैं टॉपर लोग एक सौ पचपन वाले, एक सौ पचपन, एक सौ उनसठ, सभी लोग इसमें घुसे पड़े हैं, ठीक है। जांच हो जाएगी मेरे भाई, याद रखना। अगर माननीय मुख्यमंत्री जी अगर बोल दिए CBI जांच करने के लिए तो सोच लेना मेरे भाई सीट आधी आधी खाली हो जाएगी, ठीक भैया। बहुत भयंकर धांधली हुई है। यहाँ पे देखो राजस्थान दरोगा भर्ती की जांच यदि सरकार करा सकती है, इस दो हज़ार इक्कीस भर्ती की जांच क्यों नहीं करा सकती, ठीक है। यहाँ तो इससे भी ज़्यादा यानी सौ गुना, सौ गुना बड़ी धांधली हुई है, ठीक भैया। जो राजस्थान में हुआ उससे भी ज़्यादा खतरनाक तरीके से इसमें धांधली हुई है। अब यहाँ पे देखो आगे एक एक बेईमान को गिरफ्तार किया जाए। यहाँ पे देखो माननीय मुख्यमंत्री जी को टैग किए हैं विवेक सर, ठीक भैया। उसके बाद यहाँ देखो पकड़ा गए हैं, देखो breaking news, topper Naresh Kumar भी गिरफ्तार, चालीस लोगों के नाम सामने आए, ठीक है, धन्यवाद ओसी जी। अब यहाँ देखिए अगला ट्वीट मेरे भाई, यहाँ पे देखो विवेक सर की हैं, राजस्थान एसआई भर्ती दो हज़ार इक्कीस में पचास परसेंट अभ्यर्थी फर्जी भर्ती हुए हैं, ठीक है। तो बताओ मेहनती बच्चे जो होंगे कहाँ जाएंगे, ठीक है। इन सभी पर कठोरतम कार्रवाई होनी चाहिए जो भी गिरफ्तार हुए, ठीक है, टॉपर लोग गिरफ्तार हुए। सोचो अगर ये जांच हो जाएगी मेरे भाई CBI, तो याद रखना इतने टॉपर निकलेंगे इसमें फर्जी वाले जो दस दस लाख, बीस बीस लाख, चालीस चालीस लाख देके हुए हैं, सब बाहर हो जाएंगे, ठीक है। यहाँ देखो अगला ट्वीट किया मेरे भाई, भर जाएंगे जख्म तो आऊँगा दोबारा, मैं हार गया जंग मगर दिल नहीं हारा, ठीक। आगे देखिए साथियों, अब बहुत हुआ UPSI नौ हज़ार पाँच सौ चौंतीस जांच हेतु मुख्यमंत्री जी को टैग किए हैं, जिसे निवेदन करने हेतु तैयार हो जाइए, ठीक है भैया। माननीय मुख्यमंत्री जी से आपको निवेदन करना है मेरे भाई, जांच होनी चाहिए, जितने भी सब लोग हैं सबकी जांच होनी चाहिए, और जितने भी टॉपर बने हैं ना एक सौ उनसठ उनसठ मार के, ये सब फर्जी वाले हैं, याद रखना, इसलिए मेहनती बच्चों का नहीं हुआ। यूपीपी रद्द हो सकती है तो मेरे भाई उससे भी ज़्यादा खतरनाक धांधली तो इसमें हुई है, ठीक है। बहुत लोग पकड़ाए भी इसमें, बहुत पेपर में भी आया। आगे देखिए मेरे भाई, इस बार निमंत्रण का इंतजार मत करना, आप लोग अगर एक बार मिलकर आवाज़ लगाओगे तो ज़रूर आवाज़ मुख्यमंत्री जी तक पहुंचेगी। उत्तर प्रदेश एसआई में नौ हज़ार पाँच सौ में 40 से 50 परसेंट यहाँ देखो फर्जी अभ्यर्थी भर्ती हुए हैं। CBI जांच शुरू होते ही ट्रेनिंग सेंटरों से भगदड़ मच जाएगी। ठीक भैया, जाहिर सी बात है मेरे भाई, अगर माननीय मुख्यमंत्री जी अगर यहाँ पे देखो आदेश दे देते हैं CBI जांच के लिए मेरे भाई, तो याद रखना जितने भी फर्जी वाले होंगे, बोल रहे हैं सही, यहाँ देखो विवेक सर बोले भगदड़ क्या क्या होगा भगवान ही जाने। ठीक है, अब यहाँ पे देखो मेरे भाई CBI ऐसी एजेंसी है बाल खाल उधेड़ देगी। ठीक है, अच्छे अच्छे लोग पकड़े जाएंगे इसमें। उसके बाद आगे देखिए मेरे भाई, मेहनत से भर्ती दरोगा भाई बहनों को कोई आंच नहीं आएगी। ठीक है, यहाँ पे देखो जो सिलेक्ट हुए हैं मेहनत से उनको इत्तू से भी थोड़ा सा भी आंच नहीं आएगी, लेकिन जो फर्जी हुए हैं मेरे भाई, जैसे CRL यहाँ पे देखो सारी चीज़ें कैंडिडेट रिस्पॉन्स ला, अच्छे पूरा डाटा तो जारी नहीं किया गया मेरे भाई, लेकिन अगर अच्छे से जारी करते तो मेरे भाई एक सौ उनसठ और कुछ जो जारी भी किया गया मेरे भाई एक सौ अट्ठावन ऐसे ऐसे आए थे, पेपर में भी अच्छे से बाकायदा पकड़े भी गए थे कुछ लोग। ठीक है, उसके बाद आगे देखिए मेरे भाई, राजस्थान एसआई भर्ती में तीन साल बाद जांच हो रही है। उसके बाद आगे देखिए मेरे भाई, राजस्थान में तीन साल बाद जब जांच हो रही है तो यहाँ पर भी आपकी जांच होनी चाहिए। तो अच्छे से यहाँ पे देख सकते हैं, कल मेरे भाई ट्वीट भी हुआ, ट्रेंड भी हुआ। ठीक है, तो ये मेरे भाई अब रुकना नहीं, सभी को जितने भी टीचर होंगे सब लोग इस पर वीडियो बनाइए मेरे भाई। हैशटैग देख लेना, यही है स्क्रीन पे आप लोग देख सकते हैं हैशटैग। ठीक है, यही आपको चलाना है। ठीक है, अगला ट्वीट आ चुका है मेरे भाई, यहाँ पे देखो, यहाँ पे देख सकते हैं हैशटैग। ठीक है, अच्छे से देख लेना, hashtag UPSI, hashtag scam, hashtag UPSI दो हज़ार इक्कीस, क्लियर। उसके बाद अगला ट्वीट आया मेरे भाई, देख सकते हैं, भारत का सबसे बड़ा सरकारी नौकरी का घोटाला, उत्तर प्रदेश में 12 नवंबर से 2 दिसंबर 2021 दरोगा भर्ती UPSI 9534 परीक्षा में हुई धांधली में अब तक 70 से ज़्यादा एफआईआर दर्ज। सोच लो, यहाँ पे देख सकते हैं, पढ़ते जाओ इसको। ठीक भैया, अच्छे से यहाँ पे देखो 70 से ज़्यादा एफआईआर दर्ज हुई, 70 से ज़्यादा। स्क्रॉल डाउन करते जा रहे हैं, इसको अच्छे से पढ़ते जाना, पूरा का पूरा देख लेना कितनी बड़ी धांधली हुई है। ठीक है, अच्छे से यहाँ पे देखते चलो, UPSI स्कैम 9534। ठीक है, अच्छे से यहाँ पे देखते चलना और सभी को आवाज़ उठाना मेरे भाई, सभी को। ठीक है, यहाँ पे देखते चलो फटाफट, इसको पढ़ते चलना। ठीक है, यहाँ पे देखते चलो, NSCIT exam कराई थी मेरे भाई, पूरा का पूरा चौपट कर दी। तो मेरे भाई कार्रवाई इन पे भी होनी चाहिए भयंकर तरीके से। ठीक है, यहाँ पे देखते चलो, देखते चलो, यहाँ पे देखते चलो, पढ़ते चलना। ठीक है, अब यहाँ पे लगातार मेरे भाई पढ़ते चलो, देखते चलो, देखते चलो, देखते चलो, देखते चलो मेरे भाई, आगे देखिए, आगे देखिए, आगे देखो, आगे देखिए, यहाँ पे देखते चलो, यहाँ पे पेपर में देख लो मेरे भाई, यहाँ पे देख लीजिए पूरा अच्छे से इसको पढ़ सकते हैं। ठीक, यहाँ पे देख लो मेरे भाई, इसको अच्छे से पढ़ लेना, यहाँ पे देखो, क्लियर। आगे बढ़ते हैं। उसके बाद मेरे भाई आगे देखो, UPSI स्कैम 2021 उद्देश्य CBI जांच की मांग, पढ़ते चलना, अच्छे से पढ़ते चलना। अब इसको आवाज़ रुकनी नहीं चाहिए मेरे भाई, माननीय मुख्यमंत्री तक मेरे भाई आवाज़ पहुंचनी चाहिए। अगला ट्वीट यहाँ पे देख सकते हैं मेरे भाई, देखते चलो, देखते चलो, यहाँ पे देखो 500 करोड़ से अधिक घोटाला है। ओके, आगे बढ़ो, देखते चलना, देखते चलो, पंद्रह से पच्चीस लाख, आगे बढ़ो, देखते चलो, देखते चलो, आगे बढ़ो। उसके बाद यहाँ पे देखो, देख लिए, आगे बढ़ते हैं। उसके बाद मेरे भाई आगे देखिए, फिर से अगला ट्वीट आया विवेक सर का, यहाँ पे देखते चलो, यहाँ देखो यूपीएसआई भर्ती दो हज़ार इक्कीस नौ हज़ार पाँच सौ चौंतीस परीक्षा देने वाले सभी अभ्यर्थी ध्यान से सुने। आगे देखो, मन में घुट घुट कर अन्याय सहने से बेहतर है कि आप आज न्याय के लिए आहुति जरूर दें, सत्यमेव जयते। एक एक हज़ार ट्वीट भी करना पड़े तो थकना मत, रुकना नहीं है, ठीक है, करते रहना। ट्रेंड हुआ था मेरे भाई, अब रुकना नहीं, सभी लोग वीडियो इस पर बनाओ, क्लियर। आगे बढ़ते हैं, उस हैशटैग अच्छे से मेरे भाई देख सकते हैं, यहाँ पे देखो, यहाँ पे देख सकते हैं हैशटैग यही रहेगा, ठीक है। आगे बढ़ते हैं, आगे देखिए तीन घंटा पहले विवेक सर का ट्वीट फिर से आया है। आप सभी क्रांतिकारी हो, तीन साल बाद भी आपके अंदर सत्यमेव जयते की चिंगारी जिंदा है। यहाँ तो लोग सौ रुपये में ईमान बदल लेते हैं। घबराना मत, हिम्मत मत हारना, सत्य की राह इतनी आसान नहीं होती। अगर जांच हुई मेरे भाई, याद रखना कम से कम से कम मेरे भाई पाँच हज़ार बच्चे बाहर होंगे, कम से कम कह रहा हूँ पाँच हज़ार बाहर होंगे, ठीक है। और जितने भी बच्चे हैं सबका सिलेक्शन होगा। अगर जांच हुई कट ऑफ मेरे भाई इतनी कम हो जाएगी आप लोग सोचे भी नहीं होंगे, ठीक है, सबका सिलेक्शन होगा, ठीक है। यहाँ पे देख सकते हैं, आगे बढ़ो, अगला ट्वीट मेरे भाई देख सकते हैं फिर से आया, ना किसी का मार्क्स दिखाए गए, ना कोई टॉपर लिस्ट आई, कुछ भी नहीं आया, ठीक है। अच्छे देख सकते हैं, यहाँ पे देखो, देखते चलना। उसके बाद आगे देखिए, उसके बाद यहाँ पे देखो आगे बढ़ो, उसके बाद यहाँ पे देखते, उसके बाद मेरे भाई देखो बैक टू बैक ट्वीट आया है। तो मेरे भाई रुकना नहीं किसी भी हालत में, ठीक है, अब किसी भी हालत में नहीं रुकना है मेरे भाई। यहाँ पे देखते चलो, पढ़ते चलना, ठीक है, अच्छे से पढ़ना, पॉज करके पढ़ना है और लग जाना है और ज़्यादा से ज़्यादा ग्रुप पे शेयर करना है। एक खबर मेरे भाई माननीय मुख्यमंत्री तक पहुंचनी चाहिए, अगर वहां तक अच्छे से पहुंच गई तो याद रखना जांच होगी, जांच होगी तब सबका सिलेक्शन पक्का है, ठीक है। इतनी कटाव कम हो जाएगी आप लोग सोचे भी ना होंगे। उसके बाद देखते चलो, पढ़ते चलना, ठीक है, आगे बढ़ो। एक सौ साठ में एक सौ उनसठ उनसठ प्रश्न करने वाले टॉपर आराम से सिलेक्शन लेके ट्रेनिंग कर रहे हैं, ठीक है। उसके बाद देखते चलो, देखते चलो, पढ़ते चलना, पढ़ते चलो मेरे भाई, पढ़ते चलिए, देखते चलो, आगे देखिए, यहाँ पे देखो, इसको देखिए, इसको देख लो मेरे भाई, आगे देखो, देख लो कितनी बड़ी धांधली हुई है, ठीक है, देखते चलना, देख लो, देख लीजिए। आगे बढ़ते हैं, नेक्स्ट देखिए, ठीक है। अब इस पे वीडियो बननी चाहिए, एक खबर मेरे भाई मुख्यमंत्री तक पहुंचनी चाहिए किसी भी हालत में, अब रुकना नहीं, ठीक है। नौ हज़ार पाँच सौ चौंतीस जितने भी अभ्यर्थी देख रहे होंगे वीडियो को, ज़्यादा से ज़्यादा LIKE करना है, कमेंट करना है और ग्रुप में सभी शेयर कर दो। सभी टीचर इस पर आवाज़ उठाए मेरे भाई, अब आवाज़ रुकनी नहीं चाहिए, अब जांच CBI होनी चाहिए और जितने फर्जी हैं सबको जेल में डालें, और जब सबको जेल में डालेंगे जांच होगी, सोच लेना ट्रेनिंग सेंटर पे जितने फर्जी वाले होंगे सब छोड़ के भाग जाएंगे, याद रखना, ठीक है। तो भैया ये खबर माननीय मुख्यमंत्री तक आपको पहुंचाना है, ट्वीट करना है। हैशटैग क्या है यहाँ पे देख सकते हैं, अब यहाँ पे देख सकते हैं हैशटैग यूपीएसआई इन्वेस्टिगेशन, ठीक है, यही आपका हैशटैग रहना चाहिए, यूपीएसआई स्कैम भी, ओके। तो अच्छे से देख सकते हैं मेरे भाई, ज़्यादा से ज़्यादा पूरी जान लगा दो, अब रुकना नहीं किसी भी हालत में। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो, थैंक यू, धन्यवाद।